नमस्कार दोस्तों, मुफ्त के उपचार चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं बताना चाहूँगा कि कुछ लोग क्या करते हैं, आप लोगों ने देखा होगा कि जैसे कोई जल गया है, जल जाने पर उसमें एक तेल होता है जिसमें चूने का पानी मिला करके और उसमें फिर उसको जले हुए छाले को ठीक करते हैं, उसमें निशान तक नहीं पड़ते हैं। तो वो तेल और कोई नहीं, ये अलसी के बारे में आज मैं बताना चाहूँगा। ये अलसी का ही तेल होता है और इस अलसी से क्या-क्या हम लाभ बहुत अच्छा उठा सकते हैं। इससे क्या होता है कि जो जला हुआ निशान होता है, जो उससे जब ठीक करते हैं तो वो जले हुए का निशान भी नहीं रहता है और बिल्कुल ऐसा पूर्ण ठीक हो जाता है। उसका तरीका सिर्फ एक ही है कि इसके तेल में चूने का पानी मिलाया जाता है। चूने का पानी मिला देंगे तो उस, उस तेल में, और फिर इसके बाद उसमें कपड़े से उसमें लगा के और उसे भिगो के कपड़ा उस उधर चिपका देते हैं, तो इससे बहुत जल्दी जले का घाव ठीक होता है, बहुत जल्दी से जल्दी ठीक हो जाता है। और ये हमारे अलसी को हम चबा करके यदि खाएं, इसको खाने का और भी तरीका है तो खाया किस प्रकार जाएगा, जैसे कि अलसी को क्या करेंगे, इसको हल्का पीस करके इसको पूरा पीस लें, पीसने के बाद फिर इसको गेहूं के आटे में मिला करके इसकी रोटियां बना खाई जाती है। अगर जो प्रतिदिन 50 ग्राम में यदि कोई व्यक्ति लेता है तो कौन-कौन से व्यक्ति 50 ग्राम प्रतिदिन ले सकते हैं। जोड़ दर्द किसी को है तो अगर जो अलसी लेते हैं तो बहुत अच्छा इसका विकल्प है। एक और है, प्रत्येक डॉक्टर इस चीज़ को मान चुका है कि अलसी जो है ना, कैंसर के रोगियों के लिए सर्वोत्तम औषधि है। कैंसर के सेल को यदि मारता है कोई तो केवल अलसी ही मार सकती है। तो अलसी और हल्दी यही और, और गौमूत्र यही मार सकते हैं कैंसर के सेल को, इसको मान चुके हैं लोग। और इससे इसलिए जो भी कैंसर का रोगी हो उसको रोटी खिलाएं तो उसमें पूरे डाइट में, पूरे खुराक में कम से कम 50 ग्राम अलसी का आटा होना ही चाहिए। घर में पीस लें 50 ग्राम, उसको मिला के उसकी अलग रोटी बनाएं, बहुत जल्दी ये कैंसर को कंट्रोल करता है। और अगर जो बांझपन है तो वो भी ये रोटी खाएं। और किसी को स्पर्म काउंट कम है तो वो भी ये अलसी का आटा इस्तेमाल कर सकते हैं। कभी-कभी अलसी वैसे भी इस्तेमाल कर सकते, जैसे कि कढ़ाई में डाल करके और उसे फिर गरम करके भून करके फिर उसे हल्का दरदरा ले करके ये भी खाया जाता है, बहुत अच्छा ये भी है। और ये क्या है? स्तमन दोष जो होता है, स्तमन दोष क्या कहें, जैसे कि, कि किसी का वीर्य पतला हो जाता है तो बहुत जल्दी वह डिस्चार्ज हो जाता है, तो इसको भी देर तक रोकने के लिए भी ये काम आता है। माहवारी बिगड़ी है, ठीक से नहीं है, अनियमित है, तो उसमें भी ये दोनों फॉर्म में ले सकते। एक बहुत ज़बरदस्त उपाय है, इससे बॉडी बिल्डर जो बनना चाहता है तो वो अलसी के इस्तेमाल करे, बहुत अच्छा इसका रिजल्ट है। और पथरी वाले भी इसको लें। और अगर जो किसी को पेशाब में समस्या है, खुलकर पेशाब नहीं होती या बूंद बूंद करके टपकती है या कोई दिक्कत होती है, तो वो यदि अलसी को लेंगे तो उनको एकदम खुलकर पेशाब होगी, बड़ा ही अच्छा होता है। और पेट के पाचन को, सभी को, डाइजेशन सिस्टम को सफाई करने में फाइबर होता ही है, सफाई करने में बड़ा ही अच्छा इससे लाभ होता है। अब लेने का को बता दें कितना लेना है। ये 30 से 60 ग्राम के बीच में ली जा सकती है रोटी में पी या फिर पीस करके, तो 50 ग्राम तक अमूमन ले सकते हैं। 50 ग्राम यदि प्रतिदिन खिलाते हैं हर रोगी को तो बड़ा अच्छा रिजल्ट है। बहुत मिरेकल इसके चमत्कार हैं, इस चीज़ को वैज्ञानिक भी मान चुका है। घुटने दर्द में भी ये बहुत अच्छा लाभ करता है, घुटने का भी दर्द इससे ठीक हो जाता है। इन्हीं शब्दों के साथ बात को विराम देते नमस्कार, जय हिंद।